हालो चिल्रन वेलकम बाक अगेन आज हम पढ़ेंगे की फूर्ड प्रेजरवेशन क्यों जरूरी है जब फूर्ड प्रेजरव किया जाता है तो उसका नूट्रिशन उसके नूट्रिटिव वेल्यू आज सच रहते हैं, मेंटेंड रहते हैं शेल्फ लाइफ का मतलब है पीरियद ऑफ टाइम दूरिंग विच फूर्ड विल रिमेन सेफ तू कंजूम वो टाइम पिरियड जिसके दौरान वो फूर्ड सेफ है खाने के लिए, फूर्ड प्रेजरवेशन से वो टाइम पिरियड भी बढ़ जाता है और बहुत सारी पैरिशिबल फूर्ड फूर्ड आइटम्स भी प्रिजर्व हो जाती हैं लंबे समय तक पैरिशिबल फूर्ड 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 आइटम्स भी जाता लंबे समय तक प्रिजर्व किया जा सकता है जब भी हम खाना चाहें तो वो मार्केट में एविलेबल होती है क्योंकि खाना लंबे समय तक चलेगा तो खाना खराब नहीं होगा जिस वज़ए से वेस्टेज भी कम होगी It helps in adding variety to the diet For example, कुछ कंटरीज में हर तरह के fruits और vegetables वहां पे ग्रोह नहीं किया जाते Due to their unfavorable soil और weather conditions तो इस non-availability को कैसे overcome किया जाता है By importing these preserved fruits and vegetables from the other parts of the world Now children, we will discuss one of the serious issues that is wastage of food Parties में आपने भी ऐसे लोग देखे होंगे जो बहुत सारा खाना अपनी प्लेट में भर लेते हैं Without even thinking कि वो इस खाने को खतम भी कर पाएंगे या नहीं और कई बरी तो वो खाना वो आधा भी खतम नहीं कर पाते आपको क्या लगता है कि उस खाने का क्या होता होगा Obviously उस खाने को फैक दिया जाता है, dust wind में डाल दिया जाता है सोचने वाली बात है कि हम ऐसी country में रहते हैं जहां लाखों लोगों को भर पेट खाना भी नहीं मिल पाता वहां पे खाना इस तरह से वेस्ट होता है Dear children, when we waste food We waste money We waste energy We waste water We waste effort And we waste love If we don't stop, there will be nothing left The food you waste is another person's meal वो किसी दूसरे का खाना हो सकता है Dear children, is it right to waste food especially in a country like ours where lakhs of people cannot afford even one square meal a day जहां पे लोगों को भर पेट खाना भी नहीं मिल पा रहा है Recent statistics बताती हैं कि हर 5 second में एक बच्चा भूग की वज़ा से मर जाता है जबकि लाखों टन खाना वेस्ट हो जाता है तो अगर next time आप food tasty ना होने की वज़े से complaint करते हो तो एक बार उन बच्चों के बारे में जरूर सोचना है जिनके पास खाने को कुछ भी नहीं है उतना ही खाना लेना है जितना की हम खा सकते हैं अल्सो वाल शॉपिंग करते हुए भी वही छीजें खरीदनी है जिनकी हमें जरूरत है गला देंडे उन्साब एक टेंड़ागी करते हैं जिसमें जरूरत है जरूरत है झाला है जरूरत लेकर से खाने हैं इसकते हैं जरूविंगे लिगारे लागें जरूरत हैं